Vedant fashions limited IPO की आज है लास्ट डेट, यानी कि मान्यवर जो आईपीओ हम इसको प्यार से बोलते हैं वो आईपीओ आज की डेट में बंद हो जाएगा। अगर आपको इसमें Apply करना है तो आपको आज की डेट में 5 पीएम से पहले पहले इसके अंदर Apply करना पड़ेगा। लेकिन इस आईपीओ में आपको Apply करना है, इसको avoid करना है। इस आईपीओ की आज की डेट में ग्रे मार्केट प्रीमियम क्या चल रही है, एक लोट के ऊपर आपको कितना प्रॉफिट देखने को मिल रहा है इस आईपीओ के अंदर, इसकी एस्टिमेटेड लिस्टिंग प्राइस क्या रहने वाली है, एस्टिमेटेड लिस्टिंग गेन्स यानी कि प्रॉफिट कितना आपको दे सकता है, क्या ये आईपीओ नेगेटिव में जाएगा, क्या ये आईपीओ पॉजिटिव में जाने वाला है, इस आईपीओ की subscription status कितनी रही है, और इस आईपीओ के अंदर आपने अगर एक लोट से Apply किया है तो आपको अलॉटमेंट के चांसेस कितने हैं, वो सारी की सारी डिसीजन जो है, सारी की सारी डिस्कशन जो है वो इस वीडियो में हम करने वाले हैं। और आज जो फाइनल डिसीजन है Apply और avoid का वो यहाँ पर बनाने वाले हैं। मेरा पर्सनल ओपिनियन और बड़े-बड़े इन्वेस्टर्स का रिव्यू भी यहाँ पर हम जानने वाले हैं। तो इस वीडियो के अंदर आपको जो इन्फॉर्मेशन मिलने वाली है वो बहुत ही ज़्यादा भर भर कर मिलने वाली है। तो आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि इस वीडियो को जो है कंप्लीट देखिएगा ताकि आपसे कोई भी इन्फॉर्मेशन जो है यहाँ पर मिस ना हो जाए। और अगर आपने चैनल को अब तक SCRIBE नहीं किया, यानी कि अगर आप चैनल के ऊपर बिल्कुल नए हो और आपको हमारे चैनल से अपडेट्स नहीं मिलते हैं, तो आप जल्दी से जाइए और चैनल को SCRIBE कर दीजिए, बेल आइकन को दबा दीजिए ताकि बेहतरीन अपडेट्स आपको सबसे पहले मिल जाए। अब दोस्तों काफ़ी भाई ऐसे हैं जिनको लगता है कि यार लाइक करने से वीडियो का क्या ही फ़र्क पड़ता है। दोस्तों लाइक करने से इतना फ़र्क पड़ता है कि मेरा पूरा का पूरा दिन जो है वो बेहतरीन हो जाता है। एक छोटा सा प्यारा सा लाइक अगर आप कर देते हो तो जल्दी से जाइए, वीडियो के नीचे आपको एक बटन मिलेगा, अंगूठे का साइन होगा जिसको कि लाइक बटन बोलते हैं, वो जब आप दबाते हो तो दिल यहाँ पर बाग बाग हो जाता है। तो I hope आप सबने वीडियो को लाइक कर दिया है, चैनल को SCRIBE कर दिया है। वीडियो करते हैं स्टार्ट। सबसे पहले इंपॉर्टेंट डेट्स में वेदांत जो आईपीओ की बता देना चाहता हूँ। आज की डेट यानी कि एट्थ ऑफ फरवरी यहाँ पर चल रही है और आप देख सकते हैं आईपीओ जो क्लोज डेट है वो एट्थ फरवरी की है। आपको अलॉटमेंट इलेवंथ फरवरी को देखने को मिलेगी, जिसके ऊपर की आपका भाई आपके लिए एक स्पेशल डेडिकेटेड वीडियो लेके आता ही आता है। आपकी जो लिस्टिंग होने वाली है सिक्सटीन ऑफ फेब को होने वाली है। अब इस आईपीओ के अंदर आज की डेट में subscription status क्या चल रहा है वो मैं दिखा देना चाहता हूँ। दोस्तों ये जो आईपीओ है, इस आईपीओ के अंदर सब्सक्रिप्शन बिल्कुल भी खास नहीं चल रही है। आज जो है फाइनल डे है, थर्ड डे है। यहाँ पर थर्ड डे के अकॉर्डिंग अगर आप चेकआउट करो तो क्यूआईबीज ने ओनली 0.11 टाइम SCRIBE किया है, एच एन आईज ने 0.09 टाइम SCRIBE किया है, रिटेलर्स ने भी 0.32 टाइम SCRIBE किया है। तो बहुत ही पिटी हुई यहाँ पर सब्सक्रिप्शन लग रही है क्योंकि मार्केट जो है वो काफ़ी ज़्यादा यहाँ पर फॉलिंग स्टेज में है, काफ़ी ज़्यादा मार्केट के अंदर डिप्रेशन यहाँ पर जो है वो बना हुआ है। ऊपर से दोस्तों आज जो है अडानी विलमार आईपीओ की लिस्टिंग हुई है। हाँ, अगर सिर्फ सिर्फ हम लिस्टिंग देखें तो वो 27 मतलब 227 के ऊपर लिस्टिंग हुई है, जो कि यहाँ पर नेगेटिव में मानेंगे, माइनस थ्री रुपीज़ में लिस्टिंग हुई है। हाँ, लेकिन वो बात अलग है कि लिस्टिंग होते ही ये जो है काफ़ी ऊपर चला जा चुका है और अभी तक जो मैं लाइव जो मार्केट में चेक किया था उसके अकॉर्डिंग 204 या 250 के लेवल के आसपास जो है वो ट्रेड कर रहा है। यानी कि दोस्तों इतना बढ़िया आईपीओ जिसके अंदर से कि आपको 3000 से 4000 तक का जो है एक आराम से लिस्टिंग गेंस की एक्सपेक्टेशन की जा रही थी, वो आईपीओ इतना पिट चुका है कि उसको नेगेटिव में लिस्ट होने की संभावनाएं आ रही हैं। तो दोस्तों ये जो आईपीओ है वो तो अपने आप में इतना बेहतरीन है ही नहीं। अगर हम बात करें इस आईपीओ के रिव्यू की तो आप देख सकते हो दोस्तों, जैसे आप इसके रिव्यू को चेकआउट कर सकते हो 2021 के अंदर फाइनेंशियल ईयर के अंदर इन्होंने एक यहाँ पर सफ़र किया था। ऑब्वियस सी बात है दोस्तों फैशन से रिलेटेड आपने गो फैशन जो कंपनी है उसके बारे में भी सुना होगा कि वो जो कंपनी है उसके अंदर भी एक लॉस मेकिंग कंपनी नहीं थी, वो एक सॉलिड कंपनी थी गो फैशन, और उसके अंदर आपको एक अच्छा खासा प्रॉफिट भी देखने को मिला था। तो दोस्तों ये बात होती है जब एक अच्छी कंपनी, अच्छे फाइनेंशियल वाली कंपनी आती है मार्केट में तो लिस्टिंग गेन्स उसके बेकार हो या ना हो उससे कोई फर्क नहीं पड़ता, आपको जो है वो कंपनी बेहतरीन मॉडल रहने वाली है। लेकिन दोस्तों उन इसका क्या फ़ायदा, अब मान मेरी बात के मान के चलिए दोस्तों, मान के चलिए आप आज जो है इस आईपीओ को बाय कर लेते हो, यानी कि आप आज इस आईपीओ में Apply कर देते हो एट हंड्रेड सिक्सटी सिक्स रुपीज़ के ऊपर, ठीक है। इसकी लिस्टिंग हो जाती है, मान के चलिए एग्जांपल के तौर पर बता रहा हूँ, मान के चलिए एट हंड्रेड एंड फिफ्टी रुपीज़, या फिर इसकी लिस्टिंग हो जाती है मान के चलिए नाइन हंड्रेड रुपीज़ के ऊपर। तो दोस्तों अगर ये कंपनी अच्छा नहीं दिखा रही है तो हम इसको वहां पर भी तो बाय कर सकते हैं ना दोस्तों, हमको जरूर थोड़ी है यहाँ पर इस पॉइंट पर रिस्क लेना। अगर हम 900 के ऊपर भी इसको बाय करते हैं, ये ऊपर चला जाता है, आपको सौ पचास रुपये का एक शेयर के ऊपर प्रॉफिट देता है, तो वो कोई बेकार बात थोड़ी है। तो मेरा पर्सनली ये मानना है दोस्तों, अगर आप इस प्रेशर वाले मार्केट के अंदर रिस्क टेकर नहीं है, मतलब आपको जो रिस्क टेकिंग जो कैपेसिटी है अगर वो काफ़ी ज़्यादा कम है, तो मैं यहाँ पर कहूँगा कि आप इसको avoid कर सकते हो। avoid क्यों करना है आपको, क्योंकि दोस्तों यहाँ पर जो है आपको एक बहुत बेहतरीन मौका, एक बहुत बेहतरीन ट्रेड जो है आपको फ्यूचर में भी मिल सकता है। मैंने पर्सनली गो फैशन जो आईपीओ है उसको बाद में बाय किया था और उसके अंदर मेरे को वहां पर कुछ प्रॉफिट मैंने उसके अंदर बुकिंग की थी, मतलब मैंने लिस्टिंग डे वाले दिन बाय किया था और एक दो दिन के बाद मैंने सेल किया, जिसके अंदर मेरे को अच्छा खासा बेनिफिट जो है वो गो फैशन आईपीओ में मिला था। तो दोस्तों अब मैं इस आईपीओ की gmp आपको दिखा देना चाहता हूं। आज की डेट यानी कि टेन थर्टीन ए एम, अभी आप देख सकते हो यहाँ पर टेन थर्टी सेवन हो चुके हैं, ये टेन थर्टीन ए एम की यहाँ पर लाइव लाइव अब gmp अपडेटेड है। तो Vedant Fashions ipo की सात रुपये की gmp चल रही है, जो प्रॉफिट आपको एक लोड पे ओनली एंड ओनली एक सौ उन्नीस रुपये का दे रही है, जो कि बहुत ही लेस है। यहाँ पर अगर आप देखा जाए तो मार्केट के अकॉर्डिंग मार्केट काफ़ी गिर रहा है और उसके अकॉर्डिंग यहाँ पर gmp में जो प्रॉफिट है वो बहुत ही कम देखने को मिल रहा है, वन हंड्रेड नाइनटीन रुपीज़ का। एस्टिमेटेड लिस्टिंग प्राइस eight hundred and seventy three rupees का बन के आ रहा है और लिस्टिंग गेन zero point eight one percent का पॉजिटिव दिखा रही है। तो ये जो पॉजिटिव दोस्तों सिर्फ नाम का पॉजिटिव है, यहाँ पर मुझे लग रहा है ये आईपीओ नेगेटिव में भी लिस्ट हो सकता है, कोई बड़ी बात नहीं है, क्योंकि आईपीओ मार्केट के कंडीशंस पे बहुत डिपेंड करता है। अगर आप चाहते हो एग्जांपल देखना तो आप एसबीआई कार्ड के आईपीओ का एग्जांपल दे सकते हो, एक अच्छा आईपीओ होने के बावजूद एसबीआई कार्ड तक जाने की जरूरत ही नहीं दोस्तों। आप आज के रिसेंट आईपीओ का देख लीजिए, अडानी विलमार एक बहुत बेहतरीन आईपीओ था और उसको भी मार्केट ने फुल पिटा है, यहाँ पर आप देख सकते हो फुल उसकी पिटाई हुई है मार्केट के अंदर। अब बात करते हैं रिव्यूज़ की, जो बड़े बड़े इन्वेस्टर्स क्या कह रहे हैं, यहाँ पर देख सकते हो आप मोस्ट ऑफ द यहाँ पर इन्वेस्टर्स ने इसके अंदर नो रेटिंग दी है, ये देख सकते हैं नोट रेटेड, एडलविस हो गया, आईसीआई डायरेक्ट हो गया, दिलीप दादा जी मे अप्लाई कह रहे हैं यहाँ पर, और चॉइस ये भी आपको अप्लाई का कह रहा है यहाँ पर। Choice equity broking private limited ने अप्लाई का यहाँ पर अपना ओपिनियन दिया है। अदरवाइज आनंद राठी ने नोट रेट किया इसको, अब कैपिटल मार्केट ने इसको न्यूट्रल रखा है, मतलब कुछ भी नहीं बोला है। और यहाँ पर top share brokers dot com ने इसको avoid का ऑप्शन दिया है। अब यहाँ पर उन्होंने क्या ओपिनियन दिया है कि आप इसको avoid भी कर सकते हो। दोस्तों यहाँ पर जो avoid दिया गया है उसके लिए मैं एक बात यहाँ पर क्लियर कर देना चाहता हूँ। ये जो avoid है ये उन लोगों के लिए है जिनके पास बहुत ही लिमिटेड अमाउंट ऑफ फंड्स हैं, रिस्क टेकिंग कैपेसिटी काफ़ी कम है उनकी, वो इसको avoid कर सकते हैं। अब मेरी यहाँ पर पर्सनल जो ओपिनियन है वो डिस्कस मैं यहाँ पर कर देना चाहता हूँ। उससे पहले मैं आपको यहाँ पर अलॉटमेंट के चांस बता देता हूँ। दोस्तों इसके अंदर अलॉटमेंट के चांस बहुत ह्यूज हैं। अभी आप देख सकते हो retail category only 0.32 time subscribe हुई है। अगर आज की डेट में ये 1.3 या फिर 1.2 भी चली जाती है तो भी अगर आप इसके अंदर दो लोट से अप्लाई कर देते हो अब अलग अलग demat account से, तो आपको ईजिली ये जो आईपीओ है वो अलॉट हो जाएगा। मतलब आपको अलॉटमेंट की टेंशन लेने की जरूरत नहीं है यहाँ पर। अगर कोई ये सोच रहा है कि यार इसके अंदर मैंने अप्लाई किया और मुझे अलॉटमेंट ही नहीं मिली तो मैं क्या करूँगा, तो ऐसी बात नहीं है दोस्तों। अगर आप दो या तीन लोट से अप्लाई कर देते हो इस, इस आईपीओ के अंदर, आपको गारंटेड एक से दो लोट मिल जाएंगे इसके अंदर। एक लोट भी नहीं दोस्तों, आपको अगर आप तीन लोट से अप्लाई करते हो तो इसके अंदर डेफिनेटली आपको दो लोट्स मिलने के चांसेस अभी तक मुझे लग रहे हैं। हाँ, अगर बहुत ही ह्यूज सब्सक्रिप्शन लास्ट डे में आते हैं तो अलग बात है, लेकिन वो उसके आसार यहाँ पर काफ़ी कम लग रहे हैं, क्योंकि एच एन आई ने तो बिल्कुल इसमें zero point zero nine time subscribe किया है, बहुत ही कम सब्सक्राइब किया है। I hope यहाँ पर कोई भी फंडिंग्स अवेलेबल नहीं है, ग्रे मार्केट के अंदर कोई भी ट्रेडिंग चल, चल नहीं चल रही है, ओनली सेवन रुपीज़ की gmp चल रही है, तो मार्केट अभी काफ़ी काफ़ी पिटा हुआ है। मेरा पर्सनल ओपिनियन दोस्तों, मैं यहाँ पर जो है वेट करने वाला हूँ इस आईपीओ के अंदर अप्लाई करने के लिए। क्यों वेट करने वाला हूँ, मैं देखना चाहता हूँ, क्योंकि एजीएस ट्रांजैक्ट के अंदर भी जो एंड मोमेंट पे आप देख सकते हो, यहाँ पर जो एच एन आई कैटेगरी थी उसने बहुत ह्यूज यहाँ पर सब्सक्रिप्शन दिखा दिया था, और उसके कारण यहाँ पर आपको ना हज़ार पंद्रह सौ रुपये का प्रॉफिट भी देखने को मिला था एजीएस आईपीओ में। तो मैं पर्सनली क्या करने वाला हूँ, मैं वेट करने वाला हूँ। कब तक का वेट करूँगा, तब तक जहाँ पर यहाँ पे जो gmp है, यहाँ पर जो सब्सक्रिप्शन है वो एक अपडेट नहीं आ जाती, यानी कि शाम को चार बजे के आसपास जो है फाइनल मेरा डिसीजन यहाँ पर चार बजे पे रहने वाला है। अब आपको क्या करना है दोस्तों, आप पता क्या कीजिए इसके अंदर, मेरे हिसाब से अगर आप इस आईपीओ को avoid कर देंगे तो कोई बड़ी दिक्कत वाली बात नहीं है। ये avoid उन लोगों के लिए है जिनकी रिस्क टेकिंग कैपेसिटी कम है, लेकिन अगर आप इसमें अप्लाई करना चाहते हैं तो दोस्तों एक रिस्क यहाँ पर लेके चलना पड़ेगा आपको, क्योंकि मैं अगर अप्लाई भी करूंगा तो मैं एक लोट से अप्लाई करूंगा, अगर भगवान ने चाहा तो मुझे वो एक लोट मिल जाएगा, और अगर उसमें लॉस हुआ तो मैं उसको बुक कर लूंगा, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। लेकिन मैं स्टडी पॉइंट ऑफ व्यू से हर आईपीओ में अप्लाई करता हूँ, मेरी होल्ड मत कीजिएगा दोस्तों। यहाँ पर मैं आपको बता देता हूँ, जो अप्लाई करना चाहते हैं थोड़ी सी एक बार रिसर्च और कर लीजिए, ये वेबसाइट का लिंक आपको मिल जाएगा। लाइव gmp अगर आपको चेकआउट करनी है, लाइव सब्सक्रिप्शन स्टेटस अगर आपको चेकआउट करना है तो ये वेबसाइट है, यहाँ पर आपको वो भी सब्सक्रिप्शन भी मिल जाएगा। देखिए लाइव चल रहा है यहाँ पर zero point one one, zero point nine X, और ये देखिए तो इसका लिंक जो है आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे, आप इसको अपने ऐड करके रखिए वो लिस्ट के अंदर, चेकआउट करते रहिए लाइव gmp क्या चल रही है, लाइव सब्सक्रिप्शन स्टेटस क्या चल रहा है, और उसके अकॉर्डिंग आप अपना जो डिसीजन है वहाँ पर बना सकते हैं। मैं पर्सनली अभी तक इस आईपीओ के अंदर मोस्ट ऑफ द केसेस में avoid स्टेज में चल रहा हूँ, यानी कि अभी तक मेरा कोई भी प्लानिंग नहीं है इसके अंदर अप्लाई करने की, मैं सिर्फ इसको avoid ही कर रहा हूँ, क्योंकि और अच्छे आईपीओ आ सकते हैं और साथ ही साथ SME IPO भी चल रहे हैं, तो अगर कोई अच्छा SME IPO मिलता है तो मैं उसके लिए अपने फंड्स को जो है वो रोक के रखने वाला हूँ। दोस्तों I hope आपको वीडियो जो मैंने बनाई है इसके अंदर आपको इन्फॉर्मेशन दी गई अच्छी लगी है, अगर लगती है तो आप लाइक करके मोटिवेट कर सकते हैं। अगर आपको इस तरीके की बेहतरीन अपडेट्स हर रोज चाहिए तो आप चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं। मिलते हैं अगली वीडियो में, तो तब तक के लिए दोस्तों बाय बाय, जय हिंद, जय भारत।